नमस्कार दोस्तों, संदीप त्रिवेदी आप सबके बीच में the story of recording club part 17 लेकर के। तो 17 यानी सत्रह सत्रह मतलब खतरा। तो जो बातें हो रही थी, जो भूमिका बन रही थी, उसके बाद खतरा तो आने ही वाला था। खैर, दोस्तों एक बात ये कि recording club के 16 अंक आ चुके हैं the story of recording club के, लेकिन शायद अंक 15 और 16 सबसे ज़्यादा सुने गए हैं, ऐसा मुझे पता चला है। और अब तो यहाँ तक भी पता चला है कि अन्य कुछ ग्रुपों में भी अंक 15 और 16 जो है वो शेयर हुए हैं। तो अच्छा लगा सुनकर के, लेकिन मूल उद्देश्य यही है कि रिकॉर्डिंग का काम चल रहा था, उसके बाद व्हाट्सएप के माध्यम से जो इस कार्य में एक उछाल आया, इस काम को जो एक, एक पहचान मिली, आखिर वो सारी क्या कहानी रही। तो उसी के अंतर्गत हम लोग चल रहे हैं। फ़िलहाल हम पिछली बार जहाँ थे वहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो साहब बस का टिकट लिया और बस में बैठ करके रवाना हुए। सॉरी तो बड़ा अच्छा लग रहा था। मैं इस बात को स्वीकार करता हूँ। और उस समय मैं अपने आप को मतलब क्योंकि फ़िल्मों का बहुत असर होता है हम लोगों के जीवन पे तो जिन लोगों के जीवन पे ज़्यादा असर होता है उनमें से मैं भी एक हूँ। मैं भी अपने आप को किसी हीरो से कम नहीं समझ रहा था उस समय, क्योंकि एक एक बड़ी अप्रत्याशित सी बात मेरे जीवन में हो गई थी। एक दिन पहले किसी व्यक्ति से पहचान हुई हो और एक दिन बाद, यानी 24 घंटे से भी कम समय में पहचान हुई, बातचीत हुई, नंबरिंग, नंबर शेयरिंग हुए और फिर अगले दिन उसी व्यक्ति के साथ बस का सफ़र। नो डाउट इसके पीछे एक जो मददगार बात थी वो ये थी कि मैं हमारे सर का स्टूडेंट था और अच्छे विद्यार्थियों में से एक था और जो वंदना जी थी वो उनकी श्रीमती के साथ सर्विस में थी, जॉब कर रही थी। तो इन दोनों बातों ने बड़ा मतलब प्लस पॉइंट का काम किया। वंदना जी के मन में उनको पता था कि भाई ये सर का स्टूडेंट है तो कोई ऐसा वैसा व्यक्ति तो हो नहीं सकता जिसकी सर इतनी तारीफ़ करते हैं और इतना विश्वास करते हैं जिस पर। तो ये इस बात ने मुझे बहुत मदद दी। तो किस्मत, इत्तेफाक, ये सब बहुत मायने रखती है मेरे जीवन में। <coughs> जब हम लोग बस में थे तो अब एक दोस्त की तरह बड़े अच्छे माहौल में बातचीत हो रही थी। कुछ खास मतलब ऐसा लगा नहीं। मेरा मेरा काम सिर्फ़ उस समय ये था कि मैं बस ऑब्जर्व करता जाऊँ और कोशिश करूँ कि आज इस बस यात्रा के अंतर्गत, आज इस तीन घंटे के सफ़र में अपने जीवन की अच्छी से अच्छी जितनी भी बातें वो सब शेयर कर डालूं। तो मैं ऐसी ऐसी मुकाम पर ले जाता था बातचीत को, जहाँ से मुझे कुछ ना कुछ नया बताने को मिल जाता था। तो मुझे लग रहा था कि यार अपनी कहानी आगे बढ़ाने में इनको अगर प्रभावित करना है तो ये सब करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, इस बीच में एक स्थिति ऐसी भी आई, तब मुझे लगा कि यार संदीप भाई ये तो सब गड़बड़ हो रहा है कुछ। वो बात ये थी कि मुझे पूछा गया एक जगह कि आप सर बता, सर के वहाँ मैंने सुना था कि आपकी तो एक गर्लफ्रेंड भी है और आप तो उसी से शादी करने वाले हैं। तो जब ये प्रश्न मैंने सुना तो एकदम से मैं मतलब हक्का बक्का रह गया कि मैंने कहा यार पता नहीं क्या क्या मालूम है इस व्यक्ति को तो। और बात भी सच थी, मतलब आधी सच थी, गर्लफ्रेंड थी और मतलब उससे शादी भी हो सकती थी, ये सब कुछ था, लेकिन अब अब तो वो हमारे जीवन में नहीं थी, उसकी सगाई हो गई थी। तो मैंने उस समय ये उचित समझा कि कुछ भी छुपाने की बजाय जो कुछ है वो सब सच सच बता दिया जाए। तो मैंने ए टू जेड कुछ भी छुपाए बिना सारी बात सच सच बता दी। मैंने कहा जो होगा वो देखा जाएगा, कोई बात नहीं, अपन को कौन सा क्या है अभी, आ, क्योंकि भाई <laughs> मैं मेरे लिए तो ये कल्पना करना ही बड़ा मुश्किल था कि आज अभी अब मैं बस में जा रहा हूँ तो क्या कल को बात आगे प्रेम तक भी पहुँच सकती है, शादी तक भी पहुँच सकती है, बड़ा मुश्किल था। और <clears throat> जैसा कि मैंने बताया, मैं अपने आप को बड़ा भाग्यशाली मान रहा था, बड़ा योग्य मान रहा था इस मामले में कि ये सब हो गया अच्छा हुआ, जो भी हुआ वो। उन्होंने भी इस बात को समझा, उनका कि उन्होंने भी बताया कि हाँ भाई, हमने किसी की बातचीत के दौरान वहाँ सर के वहाँ ऐसा ऐसा सुना था। तो मैंने कहा, नहीं, ठीक है, आपने सुना होगा, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। तो बातचीत के दौरान और भी काफ़ी अच्छी अच्छी बातें हुई। कई जगह लगा कि शायद इनकी बड़ी सहानुभूति है हमारे प्रति और ऐसा भी लगा। लेकिन जो भी हो, उस दिन, वो दिन मैं भूल नहीं सकता दोस्तों कभी भी। मेरे दिमाग में यही चल रहा था कि इस रिकॉर्डिंग के काम की बदौलत न जाने और भी क्या क्या होने वाला है जीवन में। बड़ा एक एक सकारात्मकता से मैं भर गया था। बहुत मन में जोश आ चुका था कि अब चाहे कुछ और हो ना हो, लेकिन इस काम को लगातार पूरे दिल से, पूरे जुनून से करते रहना है। तो दोस्तों, आखिरकार बस का सफ़र समाप्त हुआ। जयपुर आया। जयपुर में उनको उनके रिलेटिव, उनके जो जीजा जी थे वो लेने आए और हम हमारे रास्ते रवाना हो गए कुकस की तरफ़, जहाँ पर गुप्ता फार्म हाउस पर हम लोगों का ये कार्यक्रम होने वाला था। वहाँ जाकर के अपना काम किया। जिन जिन को रिकॉर्डिंग्स देनी थी वो सब दी। दोस्तों से मिलना जुलना हुआ और उसके बाद कोई खास संपर्क हुआ नहीं। उस दिन तो कम से कम। वो कहानी जो बस से शुरू हुई थी वो जयपुर आने के साथ फ़िलहाल तो थम गई। हमें कुछ भी नहीं मालूम था, बस हमें ये सब मालूम पड़ चुका था घर में कौन कौन है, वो सारी बातें तो खैर मालूम पड़ गई थी। और इस बीच में ये भी हो गई थी कि एसएमएस, क्योंकि उस जमाने में व्हाट्सएप नहीं था तो एसएमएस से भी बातचीत हो सकती है। हमने ये भी बात तो कर ली थी कि हम भाई एसएमएस में भेज सकते हैं शेर व शायरियाँ वगैरह कुछ भी। तो ये सब बात हो गई थी कि हाँ भेज सकते हैं। क्योंकि जब आप कोई रिश्ता बनाना चाहते हैं दोस्तों तो उसमें ईमानदार रहना बहुत ज़रूरी है।
तो जयपुर में जाने के बाद जिन जिन दोस्तों को रिकॉर्डिंग देनी थी वो दे दी। उसके बाद अगले दिन प्रोग्राम भी हुआ, कई दोस्तों से मुलाकात हुई और फिर आखिरकार वहाँ से जाने का समय भी आ गया। जब जयपुर से जा रहा था तभी फोन आ गया था उनका, बातचीत हो रही थी कि कैसा रहा कैसा नहीं रहा, सब कुछ ठीक रहा। मैंने कहा हाँ ठीक रहा, बढ़िया रहा। तो यहाँ तक भी सारी बातें नॉर्मल थी दोस्तों, कुछ ऐसा बहुत अप्रत्याशित कुछ हुआ नहीं। उसके बाद रिकॉर्डिंग के लिए एक नई बुक मिल चुकी थी, रिकॉर्डिंग का काम अब चल चुका था। प्रतियोगिता दर्पण हमको जो मैगजीन थी वो रिकॉर्ड करनी थी और राजस्थान शिक्षक पात्रता परीक्षा की बुक हम ऑलरेडी तैयार कर चुके थे। इसके अलावा एक दो साथियों ने कुछ और बुक्स वगैरह भी दे दी थी जिनका काम निरंतर चल रहा था। सत्रह तारीख हो गई, अट्ठारह हो गई, उन्नीस तारीख को मुझे निकलना था फिर से एक नए दौरे पर क्रिकेट खेलने के लिए कुल्लू मनाली। तो कुल्लू में एक टूर्नामेंट था पंजाब, हिमाचल और राजस्थान के बीच में। दोस्तों यहाँ पे एक इत्तेफाक और हुआ जो बताना बड़ा जरूरी है, हालाँकि बाद में भी बताता मैं इसको। ये जो है मैडम हमारी जो मूलतः ये हिमाचल की है, पली बड़ी पंजाब में और रहने आ गई राजस्थान में 2004-5 में। वो एक अलग कहानी है। और हम मूलतः गुजरात के हैं, रहे अजमेर में, सॉरी राज, बांसवाड़ा में यानी राजस्थान में बचपन से, और हम भी आ गए अजमेर में। <laughs> तो ये एक ऐसा अजीब सा कनेक्शन है। और वहाँ एक वाकया ये हुआ छोटा सा दोस्तों क्रिकेट मैच के दौरान कि फाइनल मैच हम लोग जीत गए। मुझे लगा भाई ये ये बात सबसे पहले अगर मैं शेयर करूँगा तो मतलब हम टूर्नामेंट जीत गए थे, राजस्थान वो टूर्नामेंट जीत गया था, तो हम मुझे लगा यार ये भी एक इंप्रेस करने का एक अच्छा बहाना है। तो मैंने कोशिश की, बारह साढ़े बारह एक बजे हमारा मैच समाप्त हुआ, तब से मैं लगातार कोशिश करता रहा, फोन तो बंद आ रहा था, मैं एसएमएस पे एसएमएस करता रहा, कोई रिप्लाई नहीं, कुछ नहीं। मैं बहुत भारी टेंशन में, जीत की खुशी भी पूरी तरह से एंजॉय नहीं कर पा रहा था। फिर जैसे तैसे साढ़े तीन चार बजे के आसपास फोन आया, पता चला कि वो फैमिली के साथ कहीं गए थे तो फोन वोन घर ही छूट गया था। तो खैर चलो वो छोटी सी बात निकली, आखिरकार टेंशन दूर उनको शेयर किया, एसएमएस में सब लिख दिया था कि आप आ, से अब जान पहचान होने के बाद हम टूर्नामेंट भी जीत गए और आ, काफी आपका आपसे मिलना काफी अच्छा रहा और ये सब जो भी है वो। <clears throat> इस बीच में फिर वापस अजमेर भी आ गए और रिकॉर्डिंग का काम पूरी ईमानदारी से बदस्तूर चल रहा था। 26-27 मई के आसपास 26 मई या 27 मई रही होगी, जो ठीक से याद नहीं है 2011 एक ऐसी घटना हुई दोस्तों। उस घटना से मुझे यह एहसास हो गया कि इस व्यक्ति के दिल में मेरे प्रति अब केवल सहानुभूति, हमदर्दी नहीं है, अब प्यार भी है। और वहाँ से बस मुझे लगा कि अब सब कुछ आगे ठीक ठीक होने वाला है, आगे वही होने वाला है जैसा मैं चाह रहा हूँ। ऐसा मुझे एहसास हुआ। वो घटना क्या थी? ये तो आपको इंतज़ार करना पड़ेगा नेक्स्ट फ्राइडे के लिए दोस्तों। और नेक्स्ट फ्राइडे भी काफ़ी स्टोरी इंटरेस्टिंग रहने वाली है। हो सकता है नेक्स्ट फ्राइडे की स्टोरी में प्रपोज अपोज का जो भी है वो सब हो जाए। देखते हैं आगे, मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद।
Recording stop button.